जैहन दोस्तों कैसे हो आप सब उमीदाब सब लोग काफी अच्छे होंगे तो आप लोगों का इंतिजार हो चुका है खतम मैं लेकर आचुका हूँ आप लोगों के डिमांडिंग वीडियो फिर से अगेन तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए फिर से एक ढूंकर भेतरी निश्टॉक लेकर आया हूँ जो लगबग फटने को तैयार है तो चलिए वीडियो के श्टार्ट करने से पहले आप लोग फटावट से लाइक बटन दबा दीजे और चैनल पर पहली बार आयोता सब्सक्राइब भी जरूर करना तो गैस सबसे पहले आप लोग एक चीज़ देखें ये स्टॉक लगबग 80 रुपे के आसपास कर रहा है ट्रेड और काफी टाइम से एक रेंज के अंदर गाईज ये कर रहा है तो गाईज अब जो इसके अगले टार्गेट से निकल कर आ रहे हैं वो लगबग 90 से लेके 100 तो शौट टर्म के हैं ही बट अगर 100 के ब्रेक आउट को दे देता है तो गाईज ये 120 तक जा सकता है शौट टर्म के अंदर ही तो गाईज कौन सा ये श्टॉक इसकी तो चर्चा हम लोग करेंगी बट उससे पहले कुछ इंट्रेस्टिंग फेक्टर प्लस टेक्निकल बेस पर भी देख लेते हैं तो गाईज सबसे पहला अगर आप लोग एक चीज़ देख रहे होंगे तो ये इसी रेंज के आसपास सपोर्ट बना चुका है लगबख 70 से 100 के बीच तो गाईज अभी ये फिर से उपर की तरफ जा रहा है तो गाईज सपोर्ट इसका 74 के आसपास है कि स्ट्रॉंग है 72, 74 देन उसके बाद 100 एक इसका रेसिस्टेंस है तो गाईज सेफ पिलेर अपना 100 के आसपास एक बार प्रॉफिट बोग कर सकते हैं अदर्वाइज अपने SL को ट्रेल करते हैं भी जा सकते हैं और गाईज लॉन टर्म की ये कंपनी अपने आप में काफ जार धीरे-धीरे करके कंपनी अपने प्रॉफिट को राइजी करती जा रही है तो गाई इस किसी भी कंपनी की अपने आप में अच्छी पैचान होती है कि कंपनी मुनाफ़ा कमाए तो अभी तक आपको इस टोक कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर बता आपको जानते हो कि इसका वरक है यह ओप्टिक फाइवर केवल बनाती है वाइफ़ाई सिस्टम से रिलेटेड तो गाईज आप लोग जानते हो कि आज के टाइम में हर को यह अपने घर पे वाइफ़ाई लगवाना प्रिफर करता है और केवल कनेक्शन फाइबर के लिए जो यूज होता है यह वो company बनाती है और अपने आप में इनके partners काफी अच्छे हैं तो guys HFCL share का नाम है और guys अब अगर आपको यह 78 के आसपास भी मिलता है तो यह आपकी पूरी buying zone है guys यह वाला 78 80 आपको यहां मिलता है तो guys अच्छा best buy है यहां पर यह मिल रहा है भी बाकी आप लोग अपनी research अंग सब लोग जरूर करें मेरे साब से guys यह best इसका buying rate चल रहा है और guys target मैंने आप लोगों को बता दिये अब guys हम लोग आते हैं इसके shareholding pattern में तो interesting चीज निकल कर यह आ रही है कि देखे प्रमोटर के जो हिस्सेदारी है वो यहां सच छीनी गई है और public से माल यहां पर छीना गया है तो guys यह अपने आप में एक हैरान करने वाली बात है कि माल किस ने लिया है तो guys अगर आप वीडियो का भी पसंद आई होगी तो guys अगर आपको वीडियो पसंद आते वीडियो को लाइक करना चैनल पर पहली बार आयो सब्सक्राइब करके जरूर जाना थैंक यू जैहिंद